सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सब बच्चों को अपने चैनल sarkari Result में। दोस्तों ये एनटीए एजेंसी यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एक नया नोटिस रिलीज की है CUET के रिगार्डिंग, ठीक है। और ये नोटिस दोस्तों पाँच तारीख को आया है, यानी कि पाँच मई को। दोस्तों जो CUET यानी कि central sorry common university entrance test, जो कि किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आपको एंट्रेंस लेना है, अगर एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, जो कि एंट्रेंस एग्ज़ाम है, और इसके लिए आपको फॉर्म फिल करना पड़ता है, ठीक है। फॉर्म फिल करने की जो स्टार्टिंग थी वो स्टार्टिंग अप्रैल में हुई थी, एक अप्रैल से इकतीस तारीख पहले हुई, फिर इकतीस से पाँच हुआ, और अभी जो लास्ट डेट दी गई है वो लास्ट डेट को एक्सटेंड करके ट्वेंटी टू यानी कि बाईस मई कर दी गई है, ठीक है। बाईस मई शाम को पाँच बजे तक आप जो CUET का जो फॉर्म है वो फिल कर सकोगे। और CUET फॉर्म के जो बेनिफिट हैं वो मैंने पहले भी बता चुका हूँ आपको कि CUET फॉर्म फिल करने के बाद क्या-क्या होगा, ये प्रीवियस वीडियो में मैंने बता रखा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों अगर आप CUET की तैयारी कर रहे हैं तो और अच्छे तेज़ तैयारी करने के लिए आप लोगों के लिए अनअकैडमी लाया है एक बहुत एक अच्छा ऑफ़र, जो कि अनअकैडमी का आप जो CUET की प्रिपरेशन करते हो तो इसमें आपको सेवन डे का फ्री ट्रायल मिलता है, यानी कि आपको पहले से एक बाय एक पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग सेवन डे का फ्री ट्रायल कर सकते हैं। सेवन डे के फ्री ट्रायल में आपको क्या क्या मिलेगा, get full access to all the app features for seven day with the seven day free trial on the Unacademy app. आप लोग अनअकैडमी के ऐप पे सात दिन तक के लिए जितने जो ऐप के फीचर्स हैं वो लुत्फ़ उठा सकते हैं। सात दिन बाद आप उनके अनअकैडमी के जो सब्सक्रिप्शन हैं वो आप परचेज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको सेवन डे का फ्री ट्रायल है, ये बहुत अच्छी बात है। इसमें आपको प्लस रिकॉर्डेड लेक्चर होंगे, क्लासेस होंगे, प्लस मॉक टेस्ट होंगे। आप लोग अपनी जो रैंक है वो रैंक जान सकोगे, अपनी जो एक किस तरीके से आप तैयारी कर रहे हो वो तैयारी भी कर पाओगे। इंडिया के बेस्ट ट्यूटर के साथ आपको सेवन डे फ्री ट्रायल मिलेगा, तो आप लोग इसको एक्सेस कर सकते हो। किस तरीके से जुड़ना है अनअकैडमी के साथ मैं आपको बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जाइएगा, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके आप लोग रजिस्टर कीजिएगा। साथ में अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं तो आपको मिलता है टेन परसेंट तक का डिस्काउंट। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो मेरा कूपन कोड है sarkari result ten, जो कि आपको बहुत अच्छा, अच्छा अनअकैडमी पे टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको देगा, ठीक है। साथ में किसी भी यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना होगा तो उसके लिए आपको ये कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा, जो कि जिसकी लास्ट डेट कर दी गई है बाईस तारीख। सभी बच्चे अपने अपने जो आपके जूनियर्स हैं, अगर कोई सीनियर है तो उनको बताइए कि लास्ट डेट अभी बाईस तारीख है, क्योंकि अभी ट्वेल्थ के एग्जाम्स प्रोसेस में है, तो लास्ट डेट को यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया गया है। Last date for successful payment, payment करने की लास्ट डेट है बाईस तारीख, वो भी बाईस मई रखी गई है।
साथ में करेक्शन विंडो, मान लीजिए किसी बच्चे ने गलत से फॉर्म भर दिया हो, गलती से गलत चीज़ फिल कर दिया हो, तो उसके लिए भी यहाँ पे डेट को एक्सटेंड किया गया है। 25 मई से लेके 31 मई तक यहाँ पे डेट को एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। तो ये एनटीए का एक नोटिस है, जो कि नोटिस में आप लोगों को बताया गया कि जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट एक्सटेंड करके 22 तारीख कर दी गई है, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, क्योंकि अभी जो भी बच्चे बारहवीं का एग्ज़ाम दे रहे हैं और अगर वो चाहते हैं कि अपने एग्ज़ाम्स को आ, मतलब कि किसी भी यूनिवर्सिटी में यूजी या फिर यूजी के कोर्स करेंगे अंडर ग्रेजुएट, तो उनको लियो CUET का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, जो कि जिसके लिए फॉर्म फिल करना पड़ता है। फॉर्म फिल का लास्ट डेट अभी बाईस तारीख बढ़ा दी गई है, ठीक है। तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा।